इस रॉयल सील को तो आप लोगों ने देखा ही होगा, जिसे rajmudra भी कहते हैं, जो कि Chhatrapati Shivaji Maharaj की rajmudra है। हम सभी ने इस rajmudra को कहीं ना कहीं फोटोज में, इंटरनेट पे या फिर सोशल मीडिया पे देखा है, लेकिन इसके अंदर जो वर्ड्स है यानी कि शब्द है, उसका अर्थ क्या है वो बहुत सारे लोगों को नहीं पता। तो आइए आज की इस वीडियो में देखते हैं कि इस rajmudra के अंदर जो शब्द लिखे गए उसका अर्थ क्या है और उसका उस जमाने में क्या उपयोग हुआ करता था। जब Chhatrapati Shivaji Maharaj 12 साल के थे और वो जब पूना की जागीर संभाल रहे थे, तब उनके लिए उनके पिताजी के द्वारा यानी कि शाहजी महाराज के द्वारा ये rajmudra तैयार की गई, जिसमें संस्कृत भाषा में लिखा गया है। और उस rajmudra में जो शब्द है वो कुछ इस प्रकार से है। प्रतीप चंद्र लेखेव वर्धिष्णुर विश्व वंदिता शाह शुनो शिव शेषा मुद्रा भद्राय राजते। तो इन संस्कृत के शब्दों का हिंदी में अर्थ क्या होता है कि शाहजी महाराज के पुत्र यानी Chhatrapati Shivaji Maharaj की ये rajmudra, इसकी महिमा पहले दिन के चांद की तरह बढ़ेगी और दुनिया द्वारा इस rajmudra की पूजा की जाएगी और यह rajmudra सिर्फ और सिर्फ लोगों के कल्याण के लिए चमकेगी। और वर्तमान में हम ये स्थिति देख भी सकते हैं कि इस rajmudra की पूजा भी की जाती है, क्योंकि ये rajmudra उस महापुरुष की है जिनका भारत के स्वतंत्रता में एक बहुत ही बड़ा योगदान है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि Chhatrapati Shivaji Maharaj के पहले जिन भी व्यक्तियों ने यानी जागीरदारों ने अपनी अपनी राजमुद्राएं बनाई, उन सारी की सारी राजमुद्राओं में फारसी भाषा का उपयोग किया जाता था, यानी कि वो भाषा जो कि उर्दू के समान होती है, जो भाषा मुगलों के द्वारा और आदिल शाही के द्वारा उपयोग में ली जाती थी। जिससे हमें ये पता चलता है कि Chhatrapati Shivaji Maharaj के द्वारा और उनके पिता यानी शाहजी महाराज के द्वारा फारसी भाषा यानी विदेशी भाषा का चयन नहीं किया गया था। आप कल्पना करो कि उन विदेशी आक्रांताओं का डोमिनेंस इतना बढ़ चुका था कि rajmudra भी फारसी में और उर्दू में लिखी जाती थी, लेकिन महाराज ने ये सोचा होगा कि मैं पहले अपनी संस्कृति को मान दूंगा। उन सबसे ऊपर उठकर महाराज ने ये सोचा कि मेरी rajmudra होगी संस्कृत में। तो अब सवाल आता है कि इस rajmudra का उपयोग क्या हुआ करता था। तो कभी भी एक राजा के द्वारा अपने राज्य में कोई भी नया कानून लागू किया जाता है या तो कोई भी ऑर्डर यानी आज्ञा दी जाती है, तो उस चीज को ग्रांट करने के लिए यानी उसको कंफर्म करने के लिए राजा की सरकार के द्वारा ये rajmudra उपयोग में ली जाती है। आज भी इतिहासकारों के द्वारा Chhatrapati Shivaji Maharaj के जितने भी पुराने पत्र हैं वो सब ढूंढे जाते हैं और उन सभी पत्रों के ऊपर हम ये देख सकते हैं कि rajmudra छपी हुई है। उदाहरण के तौर पर जब कभी भी सरकार पब्लिक के लिए लेटर्स इश्यू करती है तो उन सारे लेटर्स पर गवर्नमेंट का एक लोगो होता है यानी कि सील होती है, जिसके कारण लोगों को यह पता चलता है कि हाँ भाई ये जो लेटर है वो एग्जैक्टली गवर्नमेंट के द्वारा ही कंफर्म किया गया है यानी कि ऑफिशियल है। तो ठीक इसी प्रकार से उस जमाने में rajmudra इस्तेमाल में ली जाती थी। तो ये था हमारा आज का छोटा सा वीडियो जो कि उन लोगों के लिए जो कि Chhatrapati Shivaji Maharaj के बारे में और उनके itihas के बारे में छोटी सी छोटी बात जानना चाहते हैं। तो अगली बार मिलते हैं ऐसे ही कोई itihas के एक नए वीडियो में। जय शिवराय।